वाह, हरी घास पर ओस की बूंदों से कितनी ठंडक मिल रही है।
देखो, उगता लाल सूरज भी कितना सुंदर लग रहा है। बच्चों, तुम्हारी बातों के आधार पर एक कविता सुनाता हूँ। हरी हरी दूब पर ओस की बूंदें अभी थीं, अभी नहीं हैं। जब पूरब की गोद में बाल सूर्य पांव फैलाने लगा तो मेरे बगीचे का पत्ता पत्ता जगमगाने लगा।
वाह, कितनी सुंदर कविता है। कविता में जो शब्द बोले गए हैं वे वर्णों में समूह हैं। इन्हें सुनकर हमारे मस्तिष्क में इनके चित्र उभर रहे हैं, जैसे हरी दूब, ओस, सूर्य, पत्ता, बगीचा। ये सभी किन वर्णों के मेल से बने हैं? आइए जानें। हरी, ह जमा अ जमा र जमा ई, दूब, द जमा उ जमा ब जमा अ, ओस, ओ जमा स जमा अ, सूर्य, स जमा उ जमा र जमा य जमा अ, पत्ता, प जमा त जमा त जमा आ, बगीचा, ब जमा अ जमा ग जमा ई जमा च जमा आ। स्पष्ट अर्थ देने वाले ये सभी वर्ण समूह शब्द हैं। अतः हम कह सकते हैं वर्णों के ऐसे समूह को शब्द कहते हैं जिसका कोई अर्थ होता है। शब्दों में एक अक्षर से लेकर कितने भी अक्षर हो सकते हैं, इसलिए सार्थक होने पर न आदि एकाक्षर भी शब्द की श्रेणी में आ जाते हैं। विचारों का आदान प्रदान करने के लिए हम भाषा का प्रयोग करते हैं। कोई भी भाषा वाक्यों से बनती है और वाक्य शब्दों से। शब्द बनते हैं विभिन्न ध्वनियों यानी वर्णों से। शब्दों की रचना ध्वनियों के निश्चित क्रम से होती है। क्रम बदलने से शब्द का अर्थ बदल जाता है या वह निरर्थक हो जाता है। भाषा में शब्दों का प्रयोग स्वतंत्र रूप से होता है, जैसे किताब, घोड़ा, घर, मिठाई आदि। इन शब्दों की स्वतंत्र सत्ता है। भाषा की शक्ति उसकी शब्द योजना और शब्द संपदा पर ही आधारित होती है, इसलिए नए भाव, नए विचार, नए अनुभव दूसरों तक पहुंचाने के लिए नए नए शब्द गढ़ने पड़ते हैं। नई शब्दावली भाषा को समृद्ध बनाती है। शब्द और पद, जब शब्द का प्रयोग वाक्य में किया जाता है तब वह पद कहलाता है। पद के रूप में प्रयोग हुआ शब्द कोई न कोई व्याकरणिक प्रकार्य करता है, जिस कारण उसका संबंध वाक्य के अन्य पदों के साथ जुड़ता है। उदाहरण के लिए, धोबी गधे को मारता है। वाक्य में धोबी और गधा दोनों संज्ञा शब्द हैं, किंतु व्याकरणिक प्रकार की दृष्टि से धोबी कर्ता का और गधा कर्म का काम कर रहे हैं। मारता है क्रिया का भूतकालिक रूप है। यहाँ धोबी और मारता है क्रिया के बीच कर्ता यानी क्रिया को करने वाले का संबंध है। मारता है क्रिया का प्रभाव गधे पर पड़ रहा है। इस प्रभाव को को चिन्ह से दिखाया गया है। इस प्रभाव को व्याकरण में कर्म कहते हैं।
स्पष्ट है कि धोबी, गधे, मारता है का शब्दों के रूप में न तो आपस में कोई संबंध है और न ये कोई व्याकरणिक कार्य करते हैं, मगर वाक्य में प्रयोग होकर ये कर्ता, कर्म और क्रिया के रूप में कार्य करने लगते हैं। यही शब्द और पद का अंतर है। शब्दों के भेद। हिंदी में अनेक प्रकार के शब्दों का प्रयोग किया जाता है। सुविधा की दृष्टि से निम्नलिखित आधारों पर शब्दों के अनेक भेद किए जा सकते हैं। रचना के आधार पर, स्रोत या उत्पत्ति के आधार पर, अर्थ के आधार पर, प्रयोग के आधार पर। रचना के आधार पर शब्द भेद। रचना के आधार पर शब्दों के तीन भेद होते हैं। रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द, योग रूढ़ शब्द। रूढ़ शब्द जो शब्द परंपरा से किसी विशेष अर्थ में प्रसिद्ध हो गए हैं और जिनके टुकड़े किए जाने पर उनका अर्थ नहीं निकलता, उन्हें रूढ़ शब्द कहते हैं। जैसे चित्र, आदमी, थैला आदि। चित्र बराबर चि जमा त्र, आदमी आद जमा मी, थैला थै जमा ला। यौगिक शब्द दो या दो से अधिक शब्दों या शब्दांशों के मेल से बने शब्दों को यौगिक शब्द कहते हैं। जैसे बैलगाड़ी, पाठशाला, घुड़सवार, धनवान, पुस्तकालय, प्रधानमंत्री आदि। राजपुत्र, राज जमा पुत्र, अश्वारोही, अश्व जमा आरोही, विद्यालय, विद्या जमा आलय। इन शब्दों के किए गए टुकड़ों के भी स्वतंत्र अर्थ हैं, अतः ये यौगिक शब्द हैं। योग रूढ़ शब्द बनावट की दृष्टि से जो शब्द यौगिक हैं, अर्थात दो शब्दों या शब्दांशों के मेल से बने हैं, किंतु अपना सामान्य अर्थ छोड़कर किसी विशेष अर्थ में रूढ़ हो गए हैं, उन्हें योग रूढ़ शब्द कहते हैं। जैसे श्वेतांबरा, नीलकंठ, चारपाई, गिरिधर, लंबोदर, दशानन आदि। चौपाया, वारिद, पीतांबर। इन शब्दों के क्रमशः शाब्दिक अर्थ हैं चार पैरों वाला, वारी यानी जल को देने वाला और पीले वस्त्र वाला। किंतु ये शब्द क्रमशः पशु, बादल और श्री कृष्ण के अर्थों में रूढ़ हो गए हैं, अतः ये योग रूढ़ शब्द हैं। स्रोत या उत्पत्ति के आधार पर शब्द भेद। यहाँ उत्पत्ति से अभिप्राय यह है कि कोई शब्द कहाँ से आया है, यानी किस भाषा से हिंदी में आया है। हिंदी में कुछ शब्द संस्कृत से आए हैं, कुछ संस्कृत के शब्दों से बने हैं, कुछ अन्य भाषाओं से आए हैं। इस आधार पर शब्द पांच प्रकार के होते हैं। स्रोत या उत्पत्ति के आधार पर शब्द भेद। तत्सम शब्द, तद्भव शब्द, देशज शब्द, विदेशी शब्द, संकर शब्द। तत्सम शब्द हिंदी भाषा में जो शब्द संस्कृत भाषा से ज्यों के त्यों अर्थात बिना किसी परिवर्तन के ले लिए गए हैं, उन्हें तत्सम शब्द कहते हैं, जैसे स्वप्न, ज्येष्ठ, शीर, रात्रि आदि। तद्भव शब्द संस्कृत भाषा के वे शब्द जिन्हें कुछ परिवर्तन के साथ हिंदी ने ग्रहण कर लिया है, उन्हें तद्भव शब्द कहते हैं, जैसे राज, दूध, खीर, सपना, काग आदि।
कुछ तत्सम शब्दों के तद्भव रूप इस प्रकार हैं। तत्सम, तद्भव। अक्षी, आंख, अश्रु, आंसू, राज्य, राज, स्वप्न, सपना, कोकिल, कोयल, ओष्ठ, होठ, दुर्बल, दुबला, काक, काग, भ्राता, भाई, स्वर्ण, सोना, भक्त, भगत, लज्जा, लाज, नासिका, नाक, कूप, कुआं, क्षेत्र, खेत, घोटक, घोड़ा, शत, सौ, नख, नाखून। देशज शब्द। जो शब्द स्थानीय बोलियों या उपभाषाओं से हिंदी में आए हैं उन्हें देशज शब्द कहते हैं, जैसे लकड़ी, खिड़की, खुरपा, छोरा, खाट, झाड़ू, पगड़ी, रोटी, बेटा, खटखट आदि। विदेशी शब्द। विदेशी भाषाओं के जो शब्द हिंदी में आ गए हैं उन्हें विदेशी शब्द कहते हैं, जैसे अंग्रेजी से school, station, slate, suit, pen, pencil, diary, coat, mill, gas, chocolate, jail, tie आदि। फारसी से जमींदार, दुकान, चश्मा, आईना, नमक, खरीद, गर्दन, गुब्बारा, रुमाल, शादी, शहद, आदमी आदि। अरबी से फौलाद, औरत, अल्लाह, अमीर, कलम, किताब, इशारा, सबूत, जुर्माना, तकदीर, तहसील, हिसाब आदि। तुर्की से तोप, तमाशा, चाकू, चाबी, तलाश, तौलिया आदि। पुर्तगाली से अलमारी, कमरा, साबुन, तंबाकू, कनस्तर, गमला, गोभी आदि। चीनी से चाय, लीची आदि। संकर शब्द। दो अलग-अलग भाषाओं के शब्दों के मेल से बने शब्द भी हिंदी में खूब प्रयोग होते हैं। इन्हें संकर शब्द कहते हैं, जैसे सजावट कक्ष, सजावट हिंदी, कक्ष संस्कृत, वर्षगांठ, वर्ष संस्कृत, गांठ हिंदी, छायादार, छाया हिंदी, दार फारसी, रेलगाड़ी, रेल अंग्रेजी, गाड़ी हिंदी, लाठीचार्ज, लाठी हिंदी, चार्ज अंग्रेजी। अर्थ के आधार पर शब्द भेद। अर्थ के आधार पर शब्दों के चार मुख्य भेद होते हैं: एकार्थी, अनेकार्थी, पर्यायवाची या समानार्थी, विपरीतार्थी या विलोम। एकार्थी शब्द। जिन शब्दों का प्रयोग केवल एक ही अर्थ में होता है उन्हें एकार्थी शब्द कहते हैं, जैसे रोटी, पानी, चाय, घर, पेड़ आदि। अनेकार्थी शब्द। एक से अधिक अर्थ देने वाले शब्द अनेकार्थी शब्द कहलाते हैं, जैसे हार, फल, उत्तर, आम, हल आदि। पर्यायवाची या समानार्थी शब्द। जिन शब्दों के अर्थ में समानता हो उन्हें समानार्थी या पर्यायवाची शब्द कहते हैं, जैसे कमल, पंकज, सरिस, वारिज, अरविंद, पद्म, आंख, नेत्र, नयन, लोचन, चक्षु आदि।
विपरीतार्थी या विलोम शब्द। किसी शब्द के विपरीत अर्थ को प्रकट करने वाले शब्दों को विपरीतार्थी या विलोम शब्द कहते हैं, जैसे दुख सुख, सरल कठिन, धनी निर्धन, जन्म मरण आदि। विशेष, कुछ लोग अर्थ के आधार पर शब्द के दो भेद बताते हैं, सार्थक और निरर्थक। शब्दों का यह वर्गीकरण ठीक नहीं है क्योंकि शब्द तो होता ही सार्थक है। निरर्थक वर्ण समूह को तो शब्द ही नहीं कहा जाता, फिर उसे शब्द का भेद कैसे माना जा सकता है? प्रयोग के आधार पर शब्द भेद। शब्द का प्रयोग जब वाक्य में होता है तो वह पद बन जाता है और कोई न कोई व्याकरणिक प्रकार्य करने लगता है। इस आधार पर शब्द यानी पद दो प्रकार के होते हैं, विकारी शब्द और अविकारी शब्द। विकारी शब्द, जिन शब्दों में लिंग, वचन, कारक और काल के अनुसार परिवर्तन हो जाता है, उन्हें विकारी शब्द कहते हैं। विकारी शब्द चार प्रकार के होते हैं, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया। अविकारी शब्द, जिन शब्दों के रूप में कभी कोई परिवर्तन नहीं होता उन्हें अविकारी शब्द कहते हैं। इन्हें अव्यय भी कहा जाता है। अविकारी शब्द भी चार प्रकार के होते हैं, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक। याद रखें, वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं। वाक्य में प्रयुक्त होने पर शब्द पद बन जाता है। शब्द भेद के चार आधार हैं, रचना का आधार, स्रोत अथवा उत्पत्ति का आधार, अर्थ का आधार एवं प्रयोग का आधार। रचना के आधार पर शब्द तीन प्रकार के होते हैं, रूढ़, यौगिक और योग रूढ़। स्रोत अथवा उत्पत्ति के आधार पर शब्द पांच प्रकार के होते हैं, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशी और संकर। अर्थ के आधार पर शब्दों के चार भेद होते हैं, एकार्थी, अनेकार्थी, समानार्थी, विपरीतार्थी। प्रयोग के आधार पर शब्द के दो भेद होते हैं, विकारी और अविकारी।